हेलो फ्रेंड्स, आज मैं बनाने जा रही हूँ fish curry. Fish curry कैसे बनाते हैं हम, चलिए बताते हैं। तो सबसे पहले मैं चाकू की मदद से यहाँ जो मछली का जो ये आस होता है ना, ये पहले निकाल लेते हैं हम लोग। दुकान में ना उन लोग बना देता है मछली वाला लोग, लेकिन सही से नहीं निकालता है। घर पे ला के अच्छे से हम लोग इसे निकालते हैं और इसे धोने के बाद फिर अच्छे से फ्राई कर लेते हैं। मछली का कान हम लोग नहीं खाते, उसे निकाल के फेंक देते हैं क्योंकि उसमें कीड़ा होता है। उसे जितना भी धो लीजिएगा तो फिर भी उसका जो अंदर में है ना, उसका काई रहता है, कीड़ा कभी हो जाता है कान में, तो इसलिए इसे हम लोग सीधा निकाल कर फेंक देते हैं, इसलिए हम लोग इसे नहीं खाते हैं। मछली को मैं अभी अच्छे से धो लूँगी। दो तीन पानी से धोना चाहिए क्योंकि उसमें खून रहता है, इसलिए इसे साफ से धोना चाहिए। तो मैं यहाँ पर अभी धो ली हूँ। तो इसे धोने के बाद एक प्लेट में निकाल कर इसमें हल्दी और नमक मिलाकर इसे अच्छे से मिक्स कर लूँगी। मिक्स करने के बाद मैं इसे फिर तेल गरम करके मैं फ्राई कर लूँगी। अब मैं एक एक करके तेल में फ्राई कर लूँगी। तो एक एक पीस को ऐसे बिछा लेना है, अच्छे से इसको फ्राई करना है। तो पहले मैं मछली को एक एक करके डाल लेती हूँ। तो इसे हिलाना नहीं है बिल्कुल, वो नीचे में पकता है। वो सही से जब नीचे का पक जाएगा तब फिर मैं उसे उलट पुलट करके मैं फिर सही से फ्राई कर लेती हूँ। मछली बनाने के लिए मैं क्या-क्या मसाला यूज़ करती हूँ, तो मैं सबसे पहले यहाँ लहसुन को ले ली हूँ। अब लहसुन डालने के बाद मैं इसमें डाल दूँगी काली गोल मिर्च और जीरा। जीरा डालने के बाद मैं फिर उसमें डाल दूँगी एक छोटी चम्मच मेथी। काली गोल मिर्च, लहसुन, जीरा, ये सब पीसने के बाद मैं एक प्याली में निकाल लूँगी और इसमें अब डाल दूँगी एक चम्मच नमक और एक चम्मच हल्दी पाउडर और एक चम्मच गुड़ा मिर्च पाउडर। ये सब डालने के बाद मैं जो फ्राई किया हुआ जो मछली मैं निकाली थी उसी तेल में मैं डाल दूँगी। उसे अच्छे से मैं भून लूँगी मसाले को।
तो मसाले को इसे अच्छे से भूनना है अभी और ये इसमें मैं डाल दूँगी अब पीसी हुई प्याज। मैं पहले से प्याज को पीस के रखी थी तो अब मैं मसाले में डाल के अच्छे से भून लूँगी। इसे अच्छे से भूनना चाहिए क्योंकि जो मसाला का जो स्मेल होता है वो निकलना चाहिए। अब मैं यहाँ चार हरी मिर्च को दो फाली करके मसाले में डाल दूँगी और दो टमाटर को मैं यहाँ दो छोटे छोटे पीस में काट के रखी थी, मैं मसाले में डाल दूँगी। टमाटर डाल के इसे अच्छे से भून कर मैं इसे गला लेती हूँ। तो अब मेरा ये टमाटर जो है मसाले में मिक्स हो चुका है। तो अब मैं इसमें एक एक करके मछली का जो पीस है वो बिछा दूँगी। तो मछली को भी हल्के हाथों से ऐसे हिला लेना है क्योंकि उसमें भी थोड़ा सा मसाला जाता है। तो यहाँ पर अब मेरा मेरा fish curry बनकर रेडी है। मेरा वीडियो अगर आप लोग को अच्छा लगा है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। सब्सक्राइब करने से मेरा न्यू न्यू recipe आप तक का पहुँच जाता है।